अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ सभी लोग ठीक होंगे। आज इसका, इस क्लास का फिफ्थ लेक्चर है। Exercise 2.2 okay exercise 2.2 के हमने दो क्वेश्चंस किए थे। क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? Fill in the blanks okay तो फ़र्स्ट पार्ट जो है इसका A minus B dash B minus A दिख रहा है? अपनी कॉपी किताबें भी आप देख सकते हो पेज नंबर ट्वेंटी एट तो इसमें क्या हो सकता है? आ, हमने दो प्रॉपर्टीज़ पढ़ी थी properties of addition and properties of subtraction properties of subtraction जब हम पढ़ते हैं तब हमें पहली वाली प्रॉपर्टी जो थी वो थी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी जो हमें होल्ड नहीं हो रही थी ओके उसमें क्या था कि अगर हम A minus B B minus A कर सकते हैं? नहीं क्योंकि यहाँ पे ए बड़ा होगा यहाँ पे ए बी छोटा होगा। यहाँ अगर हम करेंगे फिर छोटा माइनस बड़ा तो वो वैलिड नहीं होगा। इसलिए यहाँ पे इज़ नॉट इक्वल टू यहाँ पे भी लिखूँगी मैं। यहाँ पे ऐसे लिखना। इसका मतलब है is not equal to okay अब आते हैं पार्ट नंबर बी पे। पार्ट नंबर बी क्या है? A bracket A minus B bracket close minus C is not dash dash minus bracket B minus C दूसरी प्रॉपर्टी पढ़ी थी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी लेकिन एसोसिएटिव प्रॉपर्टी में क्या था? उसमें तीन हम लेते थे या तीन से अलावा भी ले सकते थे। पहली वाली प्रॉपर्टी जो उसमें थी एडिशन में। तो एडिशन के बाद एडिशन के बाद क्या था? तो जब सब्ट्रैक्शन पे आते हैं सब्ट्रैक्शन में ऐसा नहीं होता है, क्योंकि वहाँ पे माइनस अगर माइनस में अगर कोई बड़ा होगा या छोटा होगा, वहाँ पे मुश्किल होगी फिर कहाँ पे? राइट हैंड साइड में या लेफ़्ट हैंड साइड में, ठीक है? वो इक्वल नहीं हो सकते। अब देखो यहाँ पे कितने हैं? ए बी सी और यहाँ पे किस चीज़ की कमी है? क्योंकि हमने यहाँ पे ग्रुपिंग की है ना तो ग्रुपिंग में क्या है? यहाँ पे हमने बी माइनस सी सी लिखा है तो यहाँ पे क्या हो सकता है? ए तो हो सकता है ना, ठीक है? यहाँ पे आप ए लिखना, ओके? अब आते हैं पार्ट नंबर सी पे। If a number is subtract from itself the result is dash dash अगर कोई हमारे पास कोई नंबर है तो हम उसी नंबर को अपने आप के साथ माइनस करेंगे। मतलब जो अगर हमारे पास फोर है तो हम माइनस करेंगे फोर के साथ ही। तो वहाँ पे क्या आएगा? ज़ीरो आएगा ना। अगर हमारे पास वन है तो माइनस वन करेंगे। तो वहाँ पे ज़ीरो ही आएगा। ठीक है? ये यहाँ पे भी यही है कि हमारी जो प्रॉपर्टी थी ना प्रॉपर्टी ऑफ़ ज़ीरो कि अगर हमारे पास कोई नंबर होगा, तब अगर हम उसको अपने आप के साथ माइनस करेंगे रिज़ल्ट क्या आएगा? ज़ीरो। ऐसा लिखना है यहाँ पे। ज़ीरो। ठीक है? अब आते हैं पार्ट नंबर डी पे। पार्ट नंबर डी क्या है?
यहाँ पे ones tens hundred thousand ten thousand lakh, ठीक है। तो in one lakh less than this is dash dash, मतलब इन दोनों को माइनस करना है। ये लेस देन में है ना, अगर बढ़ाना था तब ये ग्रेटर होता, लेकिन यहाँ पे क्या है, हमें माइनस करना है, इन दोनों को माइनस करना, जो आएगा आंसर वो खुद लिखना, ठीक है। पीछे से आंसर नहीं देखना, पहले आंसर अच्छे से करना, ठीक है, ऐसे करना, फिर आंसर यहाँ पर लिखना। तो ये पार्ट क्या है, associative property does not hold dash dash for subtraction. Subtraction में हमने अभी पढ़ी थी, यहाँ पे भी बताया था मैंने कि एसोसिएटिव प्रॉपर्टी जो सब्ट्रैक्शन में है वो होल्ड नहीं होती है, क्योंकि L H S R H S के बराबर नहीं निकलता है। Right hand side left hand side, left hand side right hand side के बराबर नहीं निकलता है, क्योंकि कोई नंबर बड़ा भी हो सकता है, कोई नंबर छोटा भी हो सकता है। इसलिए यहाँ पे लिखना या फिर वैलिड लिखना या फिर गुड लिखना, होल्ड गुड। मैं यहाँ पे होल्ड गुड ही लिखूंगी, यही लिखना, ठीक है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे, क्वेश्चन जो मेन क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, सब देखो। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, the sum of two numbers is eight seven nine eight four five, eighty eighty seven lakh eight lakh seventy eight thousand eight hundred forty five. If one of them is ninety eight thousand five hundred forty six, find the other. हमारे पास दो नंबर ही, उन दोनों का सम है। हमारे पास दो नंबर ही, एक ये दूसरा ये, इन दोनों का सम किया हमने, सम करके ये आया हमें आंसर, ठीक है। If one of them is this, इस इस वाली उंगली का या फिर नंबर बोलो, ठीक है, इसका क्या है, इसका वैल्यू क्या है, ये वाला, ठीक है, नाइन्टी एट थाउजेंड। हमें find the other, find the other, अब इसका निकालना है, इसका नहीं दिया गया है, लेकिन इतना बताया गया है कि दोनों का ऐड करके इतना आया है, एक का नंबर दिया गया है लेकिन दूसरे का नहीं, ठीक है। अब मैंने ये अपनी कॉपी पे किया है, दिखाती हूँ। यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, वन नंबर दिया गया है ना, यहाँ पे देखो, ठीक है, ninety eight thousand five hundred forty six. Let the other number be x, मैंने लेट किया कि जो अगला नंबर होगा, कोई और नंबर होगा, उसका वैल्यू क्या हो सकता है, एक्स, मैं ले लेती हूँ एक्स, ठीक है। According to question, according question means question के पास जाओ, वहाँ पे देखो कि क्वेश्चन आखिर बताता है क्या है। The sum of two numbers is this, मतलब द सम, सम इन दोनों का, इन दोनों का सम करके क्या आता है, ये वाला आंसर, ठीक है। मैंने इन दोनों का सम किया है, किसका sum, one number plus other number, one number plus other number, कितना आया, eight seven nine eight four five, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, अदर नंबर। अब अदर नंबर को यही रखो, ये है एक्स, ठीक है, यहीं पे रखा, इसको भी अपने पास ही रखो इक्वल टू, ठीक। अब यहाँ पे इसका वैल्यू क्या है, यहाँ पे साइन क्या है इसका प्लस। अब जब मैं इसको यहाँ पे ले जाऊंगी इक्वल के साइड में, तब ये क्या बन जाएगा, माइनस। इन दोनों को माइनस करके यहाँ पे लिखना, ठीक है, अच्छे से लिखना। मैंने मैं यहाँ पे इसीलिए डालती हूँ ताकि आप लोग भी खुद कर सकोगे, ओके।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। आई होप सबको ये समझ आया होगा, अगर किसी को प्रॉब्लम थी तो बता देना। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है? An election was contested by two candidates ठीक है? The winning candidate receive these votes and won by margin of these votes. How many votes did the uh, other candidate receive? दो इलेक्शन हो रहा है, दो कैंडिडेट के बीच में हो गया है, दो दो कैंडिडेट्स के बीच में, मानो ये एक आदमी है और ये दूसरा आदमी है, ठीक है। अब इन दोनों में से एक ही जीतेगा, क्योंकि दो, दोनों तो जीत नहीं सकते, क्योंकि इलेक्शन में अगर हम दो आदमियों को उठाते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए, उनमें से एक को जिताना होता है। जैसे हम सेक्रेटरी बनाते हैं तो उनमें से एक चुनता है, चुना जाता है, ठीक है। तो विनिंग कैंडिडेट जो है उसने इतने सारे वोट्स ले लिए हैं। कितने सारे वोट्स लिए? जो विनिंग, विनिंग मीन्स जिसने जीता, जीता है ना, उसने इतने सारे वोट्स लिए हैं। And won by margin of ninety eight, कितना है ये, one ten hundred thousand ten thousand lakh, nine lakh eighty three thousand five hundred sixteen votes. और जो यही वाला विनिंग, विनिंग कैंडिडेट है उसने इतने वोटों के साथ जीता है। कितने वोटों के साथ? इतने वोटों के साथ जीता है। How many voters did the other candidate receive. अब हमें बताना है कि जो अदर, जो दूसरा आदमी था उसने कितने वोटों से जीता होगा। मतलब अगर हमारे पास दो आदमी हैं, है ना, हमने दो, दो आदमी हैं हमारे पास, इस, इसके लिए, किसके लिए, इलेक्शन के लिए, जो विनिंग कैंडिडेट है, मानो ये वाला, ये वाला कैंडिडेट, ठीक है, ये वाला कैंडिडेट जो है इसने कितने वोटों के साथ जीता, इतने वोटों के साथ। लेकिन फिर ये बताता है won by margin of these voters, लेकिन फिर पता है इसने, इसने कितने वोटों के साथ जीता होगा, इतने वोटों के साथ जीता होगा, nine, nine lakh eighty three thousand five hundred sixteen votes. How many voters did the other candidate, जो जी दूसरा आदमी है, अब हमें बताना है कि इस, इसको कितने सारे वोट्स मिले होंगे, मतलब इसने कितने वोटों के साथ हारा होगा। चलो आते हैं, मैं लिख, मैंने लिखा है यहाँ पे total number of votes received by winning candidate. जो टोटल नंबर ऑफ वोट्स है विनिंग कैंडिडेट की वो कितनी है, टोटल वोट्स कितनी है, यहाँ पे देखो one ten hundred thousand ten thousand lakh ten lakh, sixty eight lakh, sixty eight lakh seventy two thousand four hundred three दिख रहा है, sixty eight lakh seventy two thousand four hundred three, ठीक है। And margin of votes by, and margin of votes of a winning candidate ninety eight, nine lakh eighty three thousand five hundred sixteen. जो इसने अब जीता है इतने वोटों के साथ जीता है, मतलब इसके पास इतने सारे वोट्स अलावा आए हैं, ठीक है, मतलब तभी तो इसने जीता है। अब हमें बताना है number of voters the other candidate receive, जो अदर कैंडिडेट होगा उसने कितने वोटों के साथ जीता होगा। अब इन दोनों को माइनस करना है, क्या क्या माइनस करना है, एक तो ये कितने वोटों के साथ जीता है और दूसरा ये मार्जिन, ठीक है, इन दोनों को माइनस करना है, माइनस करके यहाँ पे लिखना और फिर आंसर यहाँ पे, ठीक है। Thank you.